Latte makeup look और मैंने ये लुक क्रिएट करा है with affordable makeup products under just rupee two hundred और ये लुक बहुत ज़्यादा ईजी क्विक एंड versatile है इस समर सीजन के लिए और ये सूट करेगा ऑल स्किन टाइप्स के। Hello friends, welcome back to this channel Pretty We. मैं आपकी दोस्त और आपकी होस्ट हिमांशी उनियाल। फेस क्लीन करने के बाद फर्स्ट स्टेप है मॉइस्चराइजेशन और मैं यूज़ कर रही हूँ Good Vibes का Saffron nourishing day cream. इसकी स्मेल बहुत अच्छी है, थोड़ा सा थिक फॉर्मुलेशन लगा बट लगाने के बाद थोड़ी देर में ये अच्छा हाइड्रेशन एंड ग्लो प्रोवाइड करता है। ये क्यूट सा Blue Heaven का lip balm budget friendly भी है और लिप्स को भी अच्छे से मॉइस्चराइज करता है। आज मैंने फेस में प्राइमर यूज़ नहीं किया है और मैं डायरेक्टली Ny Bae का H D spotless liquid concealer use कर रही हूँ और you won't believe कि मैंने purplle सेल में जस्ट नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ग्रैब किया। इसकी क्वालिटी एंड क्वांटिटी तो मुझे बहुत अच्छी लगी। मैंने ही लाइट शेड ऑर्डर किया था और इसने अच्छा कवरेज दिया। अब big thumbs up. Next first time I am using Ny Bae का dewy drop foundation and you won't believe ये मैंने purplle डॉट कॉम में सेल में जस्ट नाइन्टी एट रुपीज़ में ग्रैब किया था। मैं हमेशा जो ब्यूटी ब्लेंडर होता है उसे एक ड्राई टिश्यू में रैप करती हूँ ताकि एक्सेस उसका वाटर निकल जाए। मैं थोड़ा सा पंप ले रही हूँ इस foundation का। Let's see क्या एंड रिजल्ट मिलता है हमें इस foundation से और ये foundation फ्लॉप हुआ या पास हुआ। वैसे फॉर माई सरप्राइज ये इतना सुपर ब्लेंडेबल है ना, आराम से ब्लेंड हो रहा था and super comfortable on my skin और इतना ज़्यादा स्मूथ और डूई फिनिश लगा ना मुझे अपने फेस पे। I really love this product. मैंने बहुत टाइम से थ्रेडिंग नहीं करवाई तो मेरे आईब्रोज बहुत ज़्यादा स्कैटर्ड और लाइट सी लग रही हैं, तो उसे डिफाइंड और फिल करते हैं इस Natural brown eyebrow definer से जो Blue Heaven का, और ये बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल और मुझे बहुत पसंद है। अब जब makeup ही लाटे कर रहे हैं तो कॉफ़ी भी पी लीजिए और बाहर हो रही है बरसात और मज़ा आ रहा है। चलो अब makeup करते हैं। Next I am using this Ny Bae की all in one stick in the shade Harlem dance toffee और इससे मैं अपने फेस की कॉन्टूरिंग करूंगी। कॉन्टूरिंग से हम ऐड करते हैं डायमेंशन हमारे फेस में और चीजल आउट करते हैं हमारी अपीयरेंस को। ये हेल्प करता है चेंज करने में shape of some of the facial features और रियली में स्टिक बहुत ज़्यादा हैंडी एंड ईजी है यूज़ करने में। मैंने कॉन्टूरिंग कर दी है अपनी below cheek bone starting from my ear, under my jaw bone, forehead and nose area और ये बहुत ज़्यादा ईजिली ब्लेंड हो रहा है like a butter, cream matte finish दे रहा है और मैंने इसे ग्रैब किया purplle में जस्ट सेवेंटी फाइव रुपीज़ में। At this price it's a terrific purchase and a must buy. For this look I want some warm tone blush, so I am using this Blue Heaven का lip and cheek tint in the shade muted peach. It's so easy to use, travel friendly है, बहुत ज़्यादा क्रीमी फॉर्मुलेशन और ब्लेंड बहुत आसानी से हो जाता है and such a good product in a budget. Now it's time for eye shadow और मैं यूज़ कर रही हूँ आज एल्फ की ये bite eye shadow in the shade pumpkin pie जो ट्रैवल फ्रेंडली के साथ साथ ईजी टू यूज़ है।
इसमें दो मैट और दो शिमर फिनिश के शेड हैं। आज मैं आईज में एक ओम्ब्रे इफेक्ट क्रिएट करूंगी, जिसके लिए मैंने इनर कॉर्नर में एक लाइट ब्राउन शेड ऐड करा है। देन आईलिड के ऊपर मैं शिमर शेड ऐड करूंगी और ये वाला आई पैलेट जो है वो बिल्कुल इस मेरे Latte makeup के लिए बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और ये इसमें कोई भी फॉल आउट नहीं होता है। देन मैं दोनों शेड को अच्छे से ब्लेंड कर दूंगी ताकि कोई हार्श लाइन ना बचे। देन थर्ड शेड में डार्क ब्राउन लूंगी, जिसे मैं आउटर कॉर्नर में ऐड करूंगी और उसे फिर आराम से ब्रश से इसे मैं ब्लेंड कर दूंगी। फिर तीनों को मैं अच्छे से, पहले दो को अच्छे से ब्लेंड करूंगी, देन उन तीनों को अच्छे से ब्लेंड करूंगी ताकि क्रीज लाइन में कोई भी हार्श लाइन ना हो। एंड मैंने फर्स्ट शेड जो कि लाइट ब्राउन कलर का था उससे अपनी क्रीज लाइन को मैं डिफाइन कर रही हूँ। सिमिलरली रफली मैं सेकंड आई में तीनों शेड लगा लूंगी और उन्हें ईजिली ब्लेंड कर दूंगी और क्रीज लाइन को भी डिफाइन कर दूंगी। Next I am using this Miss Claire की eye pencil in the shade deep brown और इससे मैं अपने लैश लाइन में एक रफली आईलाइनर लगा लूंगी दोनों आईज में। इसलिए घबराने की कोई बात नहीं, अगर लाइनर परफेक्ट ना भी लगे हमें उसे स्मज ही करना है। एक ब्रश के उससे मैंने दोनों आईज में लाइनर को स्मज कर दिया और लुक बहुत अच्छा लग रहा था। नाउ सेम पेंसिल को मैं वाटर लाइन में एज अ कांजल की तरह यूज़ करूंगी दोनों आईज में और फिर एक ब्रश के यूज़ से मैं उसे स्मज कर दूंगी। Now same eye shadow palette से मैं ब्राउन शेड लेके उसे अपनी लोअर लैश लाइन में यूज़ करूंगी एंड देन शिमर शेड लेके उसे भी मैं लोअर लैश लाइन में लगाऊंगी और इसको मैं अच्छे से स्मज कर दूंगी ताकि एक आईज़ को डेफिनेशन मिले और आईज़ देखने में बहुत अच्छी लगती हैं। नेक्स्ट मैंने लैक्मे केस कॉम्पैक्ट से अपने फेस को थोड़ा सा टचअप कर दिया क्योंकि ह्यूमिडिटी से ना फेस इतना ज़्यादा ग्रीसी सा लग रहा था and it's really works well और गर्मियों के लिए तो ना ये मस्ट है प्रोडक्ट है। सेम ब्राउन पेंसिल से मैं विंग क्रिएट करूंगी दोनों आईज में और फिर एक ब्रश की हेल्प से मैं उसे स्मज करूंगी। इससे दोनों आईज को एक डेफिनेशन भी मिलेगी और साथ के साथ जो एक्सेस मटेरियल होगा नियर बाय एरिया में वो सारा रिमूव भी हो जाएगा। मैं अपने आईलिड में थोड़ा सा शिमरी, थोड़ा सा ग्लिटरी फिनिश देना चाहती हूँ तो मैं यूज़ कर रही हूँ ये स्टे क्वर्की का powder eye shadow in the shape Princess Midas. सिर्फ बॉक्स में जो ऊपर लगा हुआ था ना वही हल्का सा मैं लगा रही हूँ और इसका फॉर्मुलेशन बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा एक वार्म ब्रॉन्जी सा इफेक्ट दिया है। नाउ फाइनली मैंने अगेन क्रीज लाइन को डिफाइन कर दिया and I really love my eye makeup.
Next I am using this Insight Cosmetica highlighter जो कि हाईली अफोर्डेबल है और बहुत ज़्यादा क्रीमी फॉर्मुलेशन है, ईजिली ब्लेंड हो जाता है। इसे मैं अपने हाई पॉइंट्स में लगाऊंगी ताकि पिक्चर्स भी परफेक्ट आए और एक डूई फिनिश भी मिले। मेरी तरफ से तो ये हाईली रिकमेंडेड प्रोडक्ट है।
For completing this latte look, I am using this Ny Bae lip gloss in the shade Brown Dates, जिसे मैंने purplle सेल में बहुत ही अमेजिंग डिस्काउंट में ग्रैब करा और इसका फॉर्मुलेशन बहुत अच्छा है, रियली लाइक इट। फिर थोड़ा सा मैंने Blue Heaven का मस्कारा ऐड ऑन कर दिया, डेंटी ज्वेलरीज ऐड करी। Do let me know in the comment आपको ये लुक कैसा लगा। Do subscribe, like and share. We will meet super soon. Take care, bye bye.